Hello friends, this is Manish Saxena और आज इस वीडियो में हम सीखेंगे कैसे हम सिर्फ दो मिनिट में किसी भी फोटोग्राफ का हम कलर जो है परफेक्टली करेक्ट कर सकते हैं, तो चलिए शुरू करते हैं आज का वीडियो अब आप वीडियो में देख रहे हैं, यहाँ पर एक इमेज है फीमेडल का पोंट्फुलियो शूट के रहा है आप देख पा रहे है कि फेस जो है पूरा यळो और जैसा जो है पूरा कलर जा रहे हैं हाथ में और कलर जो है पर्फेक्ट नहीं है क्लिक करूँगा यहां पर अब इस फोटोग्राफ में जहां भी आपको ग्रे कलर दिखाई दे फॉर एक्जामपल मैंने पूरा इमें जिखा कहीं भी ग्रे कलर दिखाई दिया लेकिन आप देख रहे हैं जनरली क्या होता है जब हम ग्रे काड यूज नहीं करते हैं तो हमारे कलर जो है वाइट बैलन्स हमारा ठीक नहीं आता है इमेज के अंदर तो यह टेक्निक वहां पर काम करती है आप पोस्ट में या फोटोशॉप में जैसा कि आप देख रहे हैं मैंने कलर्ट कर लिया तो यह ग्रे कलर प्रेप एक डोबर क्लिक कीजिए जहां भी आपको परफेक्ट कलर मिले बस उसी रेफरेंस को लेकर आप आगे बढ़ सकते हैं अपने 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 एडिटिक के लिए तो मैं एक बार और यहां भी ट्लिक करता हूं दीजिए यह तो इस लुगिंग बेटर यहा मैं एक छोटा सा वीडियो आपके लिए बनाया था लेकिन अगर किसी पिक्चर में हमारे पास में ग्रे रेफरेंस नहीं है तो उसे हम कैसे करेंट करेंगे वो भी आज आज अब इस वीडियो में सीख लेते हैं अब इस इमेज को आप देख रहे हैं दोस्तों यह एक मॉड यहां यहां और आप देखे हैं यहां हमें मिल गया एक ब्लैक रेफरेंस पोइंट इसे करना है हमें okay करने की बाद राइंटेंस साड में हम यहां normal से जाएंगे सीधा difference पर यह सेलेक्ट करना है अब आप देखनेगे जैसे हमें difference अपर नेगटिव सा अब कोई मिज धिकाई यहां पर हमें जाना है नीछे एक लेयर को प्रूइट करना है इस तरह से लेयर क्रिएट करने के बाद दूस्तों हमें यहां से brush pick करना है brush pick करने के यहां पर हम दिखेंगे कि सबसे darkest या close to gray point कौन सा है तो आप यह दिखेंगे यह जो एरिया है यह हमें तफ़ dark area नजर आ रहा है तो यह मैंने इस तरह से mark कर दिया अपने reference के लिए ताकि कहां पर हम जो है जो भी हम dropper लगाएंगे अपना उससे best अपन जो है color निकाल सके अब यह जो layer है friend इसको हम यहां से कर दिंगे एकदम delete और अब तुबारा में जाना adjustment layer पर वापस हम click करेंगे Curves पर click करने की बाद यहां पर हम middle eye dropper लेंगे इस तरह से और यहां पर हम click करेंगे इना अटा दिता हूँ यहां हम click करेंगे इस एरिया में अब देखें colors होगा है हमारे perfect एक दूजे के और click करके देखते हैं कहां best color मिल रहे हैं तो आइधिंक यह जो color है हमें perfect color नजर आ रहा है आप देख सकते है friends this is before and this is after तो इस तरह से जो है कुछ ही एक यह दो मिनिट के अंदर अपने colors को correct कर सकते हैं अब यह जो आपको दिखाए दे रहा है यह जो आपने circle बनाये इस layer को हम यहां से कर देंगे delete so एक छोटी से technique के friends और आपको पसंद आया होगा और आपने सीखा हो की color जो है आप कैसे दो मिनिट के अंदर जो है correct कर सकते हैं अपनी photographs का अच्छा रहा हो तो जल्दी से like करो चैनल सब्सक्राइब नहीं है तुझे आपको जल्दी से subscribe कीजिए जल्दी मिलता है फिर नए जिए टीजिए था था झाट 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 वाचिए तॉट वाचिंट्स